ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। H S Bhardwaj YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। सावन मास के महीने में शिवलिंग से चढ़ा करके उठा लाएं एक चीज़। सावन के महीने में शिवलिंग पर चढ़ा करके उठा लाएं ये चीज़, होगी पुत्र धन की प्राप्ति। सावन का महीना बड़ा ही पवित्र महीना है। सावन के महीने के कुछ ऐसे उपाय बताने वाला हूँ, अगर आप ये उपाय करते हैं तो अवश्य ही आपकी पुत्र धन की मनोकामना पूरी होगी। सावन के महीने में कुछ चीज़ें शिवलिंग पर प्रतिदिन चढ़ानी है। धतूरे का फल, धतूरे का पुष्प। प्रतिदिन अगर आप शिवलिंग पर बेलपत्र के साथ में धतूरे का फल और धतूरे का पुष्प प्रतिदिन चढ़ा देते हैं, भगवान के सामने दीपक जला के उसमें दो लौंग डाल देते हैं, दोस्तों स्वयं महाकाल प्रसन्न होकर के आपकी मनोकामना पूरी करेंगे। लेकिन यह नियम टूटना नहीं चाहिए, यह नियम टूटना नहीं चाहिए। अगर बिना टूटे ये नियम पूरे महीने आपने पूरा कर लिया तो आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी। कैसी भी मनोकामना हो, उस मनोकामना पूरी होने से कोई नहीं रोक सकता। प्रतिदिन के कुछ नियम आपको निभाने हैं, प्रतिदिन कुछ चीज़ें शिवलिंग पर चढ़ानी है और सोमवार के सोमवार आपको कुछ चीज़ें उठा करके ले आनी है और कुछ चीज़ें आपको प्रतिदिन भी उठानी है। सबसे पहले आपको नियम बना लेना, प्रतिदिन भगवान शिव का अभिषेक करना है, सुबह या प्रदोष काल में। प्रतिदिन का नियम बना लीजिए। सोमवार को तो आप अभिषेक करते ही हैं, प्रतिदिन भगवान शिव का अभिषेक करिए। अभिषेक करने के बाद में गुड़ैल का पुष्प लीजिए और भगवान शिव को समर्पित कर दीजिए और भगवान को भस्मी लगानी है। फिर आपको बेलपत्र शिवलिंग पर चढ़ाना है, एक ही बेलपत्र चढ़ा दीजिए गुड़ैल के फूल के बाद में, और भगवान शिव को चावल के दाने और एक पीली कौड़ी प्रतिदिन चढ़ानी है। जिनको पुत्र की चाहत है वह महिलाएं इन चावल के दानों को सुबह सोमवार से शुरू करके पाँच दिन खाली पेट खाएं। शिवलिंगी के बीज के साथ में चावल और शिवलिंगी के बीज इकट्ठा चढ़ाएं, वो वहाँ से उठा लाएं, ला करके उनको पीस लें, पीस करके सुबह खाली पेट उनको खा लेना है। बेलपत्र पर ओम नमः शिवाय या ओम गौरी शंकराय नमः ये लिख करके शिवलिंग पर समर्पित कर देना है और सोमवार के दिन पति पत्नी मिलकर के ये बेलपत्र शिवलिंग पर चढ़ाएंगे और फिर मंत्र जाप करना। आपको इस मंत्र को लिख करके रख लें, ओम तत्पुरुषाय विद्महे महादेवाय धीमहि तन्नो रुद्र प्रचोदयात्। उसके बाद में आप भगवान शिव की मूर्ति के सामने नारियल का प्रसाद रखना है। नारियल का प्रसाद इसी मंत्र को एक सौ आठ बार बोलते हुए, और फिर आपको पूजा करने के बाद में ये नारियल का प्रसाद पति पत्नी दोनों को खाना है। इससे आपकी पुत्र की मनोकामना पूरी होगी। साथ ही सोमवार के दिन शिवलिंग पर रुद्राक्ष चढ़ाना है। पीली कौड़ी तो आप प्रतिदिन चढ़ा रहे हो, सावन की जो सोमवार आए उस पर दो पीली रुद्राक्ष और दो आपको कमलगट्ठा रुद्राक्ष के साथ में ये शिवलिंग पर चढ़ा देना है। सोमवार के दिन ये चीज़ भी उठा लाना है। प्रतिदिन आप पीली कौड़ी उठा के ला रहे हो, उसी के साथ में ये रख देना है।
दोस्तों, ये उपाय इतने चमत्कारी हैं, बहुत ही ज़्यादा, और इन उपायों को करने से मनोकामना बहुत जल्दी पूरी हो जाती है। जो व्यक्ति शिवलिंग पर ये चीज़ें चढ़ाते हैं, साथ ही केले का फल भी सोमवार को चढ़ा देते हैं, ये केले का फल खाते हैं नारियल के साथ में, तो मनोकामना पूरी हो जाती है। लेकिन शिवलिंग का चढ़ा हुआ प्रसाद नहीं खाना है, भगवान शिव की मूर्ति के सामने चढ़ाना है नारियल, केला, और ये आपको खाना है। कमल पुष्प, सोमवार के दिन शिवरात्रि पर भगवान शिव को कमल पुष्प जरूर चढ़ाएं, इससे मनोकामना पूरी होती है। ये शिवलिंग के बीज हैं, आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, इनको ला करके आप जरूर खाएं। मुझे उम्मीद है आपको ये जानकारी बहुत ही अच्छी लगी होगी। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में ओम नमः शिवाय जरूर लिखें। अगर किसी प्रकार की कोई परेशानी है तो आप कमेंट में ज़रूर लिखें, या फिर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर जो मिल जाएगा, WhatsApp आप ज़रूर करें।